ओके, Ganga river system देखते हैं। गंगा आपके सबसे पहले ये देखते हैं, गंगा की जो हेड वाटर है उसको अब भागीरथी रिवर है जो कि गंगोत्री ग्लेशियर से निकलती है, और बाद में ये रिवर है ये अलकनंदा में, अलकनंदा इसको ज्वाइन करती है जो कि कहाँ मिलती है, देवप्रयाग में, याद रखना। और फिर बाद में गंगा री इमर्ज होती है कहाँ पे, हरिद्वार में, और माउंटेन से प्लेन में एंटर करती है। देखो इस तरह से ही इधर से भागीरथी आती है, इधर से अलकनंदा आती है। भागीरथी एंड अलकनंदा क्या बनाती है, देवप्रयाग। याद रखना, कई बार पूछा जाता है कि भागीरथी और अलकनंदा मिलके क्या बनाते हैं, तो देवप्रयाग बनाते हैं। गंगा काफ़ी ज़्यादा ट्रिब्यूटरी से ज्वाइन करती है, फॉर एग्जांपल यमुना ज्वाइन करती है गंगा को, फिर घाघरा करती है, गंडक करती है, कोसी करती है। और ये जो रिवर यमुना है वो हिमालय में राइज होती है कहाँ से, यमुनोत्री ग्लेशियर से, और ये पैरेलल बहती है गंगा के। ये गंगा की राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है, याद रखना गंगा की क्या है, राइट बैंक ट्रिब्यूटरी। और बाद में ये कहाँ मिलती है, इलाहाबाद में। और बाद में जो घाघरा, गंडक और कोसी ये नेपाल हिमालय से निकलती हैं, ये गंगा को ज्वाइन करती हैं, ये लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं। और ये रिवर काफ़ी ज़्यादा वाइड स्प्रेड डैमेज करती हैं कई बार लाइफ को भी और प्रॉपर्टी को भी, लेकिन ये सोयल लैंड के लिए भी काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। और मेन ट्रिब्यूटरीज कौन सी है गंगा की, which come from peninsular plateau, और जो पेनिनसुलर अपलैंड से आती हैं वो जो गंगा को ज्वाइन करती हैं, यानी चंबल राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है, चंबल, बेतवा, सोन, और ये राइज करती हैं सेमी एरिड एरिया, और इनका जो कोर्स होता है काफ़ी ज़्यादा छोटा होता है, ये ज़्यादा पानी इनमें नहीं होता है। देखो find out where and how ultimately join Ganga, Ganga को कहाँ ज्वाइन करते हैं। बाद में ये जो वाटर है form right, right bank tributaries और लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज, ये वेस्ट बंगाल तक चलता है। और नॉर्थ और गंगा का जो नॉर्दर्न मोस्ट पॉइंट है उसको गंगा डेल्टा बोलते हैं। और रिवर वहाँ पे बाइफर्केट हो जाती है भागीरथी इन हुगली, और बाद में सीधा बे ऑफ बंगाल में फ्लो कर जाती हैं। बाद में बांग्लादेश में ये जो रिवर है, बांग्लादेश, बाद में इसको ब्रह्मपुत्रा भी ज्वाइन करती है, और इस ब्रह्मपुत्रा ज्वाइन करती है इसको मेघना बोलते हैं कई बार। और ये गंगा रिवर है, जब गंगा रिवर और ब्रह्मपुत्रा दोनों जाती है बे ऑफ बंगाल में, और बे ऑफ बंगाल में मिलते हैं जो डेल्टा फॉर्म करते हैं सबसे बड़ा डेल्टा, जिसको सुंदरबन डेल्टा बोलते हैं। और सुंदरबन डेल्टा सुंदरी ट्री है वहाँ पे, मार्श लैंड में काफ़ी ग्रो करता है, इसलिए उसको सुंदरी, सुंदरबन डेल्टा बोलते हैं, सुंदरी ट्री के कारण। और ये लार्जेस्ट डेल्टा है, और इसमें जो हो सबसे ज़्यादा रॉयल बंगाल टाइगर यहीं होते हैं। गंगा की लेंथ देखा जाए तो 2500 किलोमीटर गंगा की लेंथ है, और देखेंगे थोड़ी देर फिगर में। और अम्बाला एक इस जगह पे लोकेटेड है, वाटर डिवाइड, जो इंडस और गंगा का वाटर सिस्टम, रिवर सिस्टम को डिवाइड करता है, वो यानी वाटर डिवाइड है गंगा, इंडस का और गंगा का, कहाँ पे, अम्बाला में, याद रखना। और बाद में the plain of Ambala to the Sundarban stretch over 1800 kilometre, और हार्डली इसकी स्लोप है 300 मीटर की है। Simple in other words there is a fall for जन वर्स्ट just 1 metre for every 6 kilometre. देखो यहाँ पे इस वाटर डिवाइड के चलते ये लिवर, ये जो रिवर है काफ़ी ज़्यादा डेल्टा बनाती है। देखो ये देखते हैं फिगर, फिगर में यहाँ से देखो, समझो आप, ये है आपका गंगोत्री, गंगा निकलती है यहाँ से, गंगोत्री ग्लेशियर। ये है यमुनोत्री, ये आपकी आती है क्या, भागीरथी। देखना ध्यान से देखना डायग्राम में, ये आपकी आती है भागीरथी, आगे ये आपकी आती है अलकनंदा, और भागीरथी और अलकनंदा दोनों मिल गई तो क्या बन गया, देवप्रयाग। फिर बाद में गंगा यहाँ से बहती है, ये बहती हुई बहती हुई, देखना देखते जाना, बहती हुई बहती हुई यहाँ से होती हुई, और ये फाइनली यहाँ पे गिर जाती है। पता चला, ठीक है। उसके बाद मैंने बताया था यमुना, यमुना इसके पैरेलल बहती है। देखो ये पैरेलल बह रही है, बह रही है, बह रही है, आ रही है यहाँ पे, आ रही है, आ रही है, आ रही है, आ रही है, बाद में इसको इलाहाबाद में मिल जाती है, मिल गई इलाहाबाद में, ठीक है। उसके बाद गंगा को मैंने बताया था ये राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है, यानी राइट साइड से गंगा को ज्वाइन करती है कौन सी, यमुना। और इसको फिर चंबल, चंबल रिवर देखो यहाँ यमुना में मिलती है। फिर दूसरी है बेतवा रिवर, बेतवा रिवर यहाँ यमुना में मिलती है। और फिर देखो ये सोन रिवर है, सोन रिवर ये मिलती है। तो चंबल, बेतवा और सोन ये राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं किसकी, यमुना की। और यमुना फाइनल किसमें मिलती है, गंगा में मिलती है। और left bank, left bank tributary देखा जाए तो देखो एक घाघरा है, घाघरा रिवर है यहाँ ज्वाइन करती है, गंडक रिवर यहाँ से ज्वाइन करती है, और कोसी रिवर यहाँ से ज्वाइन करती है। पता चला ये अभी भी गंगा ही है। तो घाघरा, गंडक और कोसी यहाँ से ज्वाइन करती है, चंबल, बेतवा और सोन यहाँ से ज्वाइन करती है। सो और बाद में, बाद में जो ये रिवर है, ये जो ब्रह्मपुत्र रिवर है, ये टैंक्स यहाँ से आते हुए, यहाँ से आते हुए ये इंटर करती है बांग्लादेश में, और ये इसको ज्वाइन करती है। और बाद में गंगा और ब्रह्मपुत्र दोनों मिलके पूरे वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट डेल्टा बनाती है, जिसको क्या बोलते हो, सुंदरवन डेल्टा। क्यों बोलते हैं सुंदरवन डेल्टा? क्योंकि यहाँ पे सुंदरी ट्री होता है और यहाँ पे रॉयल बंगाल टाइगर भी होता है। तो आई होप यू रिमेंबर, आप इस मैप को ध्यान से देखना, आपको समझ आ जाएगा कि किस तरह से बातें कर रहा हूँ मैं। So this is about your Ganga river system. In the next topic we will read about the Brahmaputra river system. Thank you very much.